है गाइस स्वागत है मेरे चैनल इंट्रडे गाइड शेवांच बहसीन पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि मैं आपको लेकर आयों बुद्वार के लिए ऐसे पांच स्टॉक्स जिसमें चार्ट अनालेसिस भी करेंगे जो कल इंट्रडे पे और अगर आप स्विंग कराते हैं जनली बेसे में इंट्रडे पे ज्यादा तर काम नहीं करता है मैं परस्विंग ट्रेट्स करता हूं और मतलब दो दिन के लिए या बीटी एस्टी में काम करता हूं या फिर स्विंग ट्रेट्स होते हैं तो अगर हम charts की बात करें या फिर अगर हम harmonic patterns की बात करें तो हम harmonic patterns हैं जिसमें हम trade करते हैं particularly उसी पर आपको हम calls provide कराते हैं जैसे कि आप देख पा रहे होंगे आपको याद भी हो गए होंगे कि हम आपको butterfly pattern होता है, guard lay pattern होता है, cipher pattern होता है, bat pattern होता है, हम आपको calldz provide कराते हैं और chart में दिखाते हैं तो यह patterns जो rare patterns होते हैं यह rare patterns हर्मोनिक pattern होते हैं इसी के basis पर आप लोगों को calls provide कराइजाते हैं, इनके targets बहुत है होते हैं और उनके जो percent accuracy होती है वो guys accuracy उनकी बहुत जादा अच्छी होती है so उसके साब से अगर हम चलते हैं जो अगर आप बात करेंगे कि head and shoulder या फिर अगर आप कोई और patterns की बात करेंगे उनकी मैं आपको बहुत examples दिखा सकता हूँ कि वो वहाँ से reverse कर गया है और उनका fail breakout हुआ या वो वहाँ तक पहुचे नहीं पर अगर हम harmonic patterns की बात करें तो 10 harmonic patterns में से 8 हमेशे अपने targets तक hit करते हैं जो उनका minimum target है तो guys इसके इसाब से हम बात करते हैं कि कौनसे stocks हैं जो आप कल की trading session पर या फिर अगर आप एक हफते का point of view लेते हैं दो तीन दिन का point of view लेते हैं तो आप अच्छी earning कर सकते हैं सो हम बढ़ते हैं charts की तरफ और charts पर जाके सबसे पहले देखते हैं जैसे कि आपको दिख रहा है कि मैंने यहाँ पर voltas का chart open करा हुआ है so voltas के chart पे अगर आप देखे तो एक तरीकी का यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक bat pattern develop हुआ है और bat pattern का अगर हम ध्यान से देखते हैं तो आप देख सकते हैं जो इसका low है exact bat pattern का वो आ रहा है around 6.64 पे और जो आज voltas का low था वो था around 6.66 का यानि कि 4 रुपे का हम देख रहे हैं कि बस 4 रुपे को test नहीं कर रहा है आप साइट देखने को मिल गई है तो 6.69 पर आज इसने closing दी है तो अब आपको करना क्या है 6.69 की closing है हमारा buy बन रहा है 6.64 पे यानि कि 5 रुपे नीचे हमारा voltas पे buy बन रहा है अगर आपको कल शुरवात में voltas पे dip मिलती है तो जरूर buy करिए voltas को या फिर अगर आपको current price पर भी मिलता तो भी आप buy करके चाल सकते है targets में आपको बता देता हूँ जो आपका target है वो guys आपका target पहला target होगा 6.76 का और second target जो आपका होगा वो 6.83 का होगा stop loss आपको maintain करके रखना पड़ेगा stop loss आपको around 11 रुपे नीचे का maintain करके रखना पड़ेगा so in the end हम maintain करके यह चल रहे है कि 11 रुपे का stop loss है और 18 रुपे का target है so यह जो targets में आपको बता रहा हूँ यह minimum target है पर जो यह patterns होते है patterns के generally जो target होते है वो यहां तक जाते हैं जो की 6.18% retracement level है तो यहां तक इन की जाने की capacity होती है और यह आपको फिर अच्छागासर return दे सकती है तो जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि 1 is to 3 का ratio का यह profit दे रही है यानि कि 10 रुपे का target stop loss और 30 रुपे का target है यह आपको pattern दे कर जाती है तो यह patterns होते हैं आपको बहुत अच्छे तरीके से profit कमा के दे सकती है तो वोल्टास एक बाय है next stock पे आते हैं next stock आगया हमारा just dial just dial एक बहुत बढ़िया count है आज breakout देखने को मिला है बहुत time बात तो जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि यह एक particularly range थी यह आप देख सकते हैं blue color, green color की जो range बनी है यह range के अंदर यह trade करता था आप देख सकते हैं यहाँ पर यह trade करे जा रहा था यहाँ पर भी इसने आप देख सकते हैं कि resistance phase करता था यह support लेता था और अगर मैं इस line को extend करता हूं मैं इस line को अगर zoom out करता हूं तो भी आपको दिखाई देगा मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूं एक second यहाँ पर आप देखेंगे यह जो line है guys यह line पीछे resistance का भी बहुत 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 काम कर चुकी है तो इस तरीके से हम कह सकते हैं यह हमें अच्छा खासा return एक बर देकर चल सकती है मैं आपको zoom करके एक बर और दिखा देता हूं कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं तो यहाँ पर इसने एक particularly channel से breakout दिया breakout देने के बाद जो daily 50 day की exponential moving average है और उसके उपर जाके इसने closing देने में कामियाब करा है तो अब हमारे लिए कि यह buy बनता है हमारा buy कब बनेगा हमारी buy की range में आपको बता देता हूं buy की range है guys 582 से 586 या 587 यानि कि यहां से अगर आपको 3 रुपे नीचे मिलता है तो वो एक range आजाएगी जिस range में आप just dial को buy करके चल सकते हैं और आपको यह अच्छा return दे सकती है stop loss हमारा guys इस पे 1 is to 1 का ही होगा क्योंकि कोई generally pattern developed नहीं हो रहा stop loss इसका थोड़ा deep है और आपका target भी आपको अच्छा कासा मिल सकता है तो 1 is to 1 का आपको profit taking risk reward ratio मिल जाएगा जिसमें 40 रुपे की upside है और 40 रुपे की downside का आपको stop loss maintain करके रखना है next आते है guys हम infosys पे so infosys पे same तरीके का similar pattern है similar pattern पे आप देख सकते हैं एक channel है channel की उपर यह निकला और channel की उपर निकलने पे ही आप देख सकते हैं exact इसी channel पे हम देख रहे हैं की एक channel तो ऊपर resistance का काम कर रहा है plus हम देख रहे हैं की 50 day का exponential moving average भी एक resistance का काम कर रहा है और आप देख सकते हैं की उसकी ऊपर जाके उसने आज अपनी closing दिया जो यह red line है guys अगर मैं red line को आपको zoom करके दिखाता हूँ तो आप देखेगा किस अच्छे तरीके से यहाँ पर इस red line पे यह support लिया तीन बार support लिया यह resistance face करता था तो यह एक बड़िया counter है infosys जो मुझे लगता है कि अब higher returns दे सकता है और इसका stop loss अगर हम बात करें तो stop loss यहाँ से कम से कम दाई से 3% का stop loss है जिसमें आपको 5.5% का फाइदा भी मिल सकता है तो इस तरीके से हम एक infosys को buy करते वे चल सकते हैं और यह आपको एक buy का signal अच्छा return दे सकता है next आते हैं guys हम access bank पे access bank मैंने आपको अपने guys कल के उस पे भी बताया था वीडियो पे भी और मैंने आपको बोला था कि यह इसकी closing है इस level के आसपस आपको मिलता है तो short करिएगा और exact उसी level को test करके और हलका सा उपर जाके वो नीचे आया stop loss अगर आपने maintain करा होता तो आप बहुत अच्छे कासे profit पे होते हैं किस level पे आपको मैंने कल short की सलह दी थी 754 पे और आज इसका लोता वो 741 था यानि कि 15 रुपे आपको अराम से मिल गए होते guys आज access bank के अंदर from high से आप पूरी अच्छी तरीके से profit booking कर लेते guys ये एक short था और जो हमारा target achieve हो गया दूसरी बात हम दुबारा एक short लेकर चल सकते हैं जो कि मुझे minimum target लगता है वो लगता है कि 730 तक ये जा सकता है so stop loss आपको अभी वी वो ही maintain करके रखना है जुन लोगों ने कल मेरी वीडियो देखके call ली होगी और target सबसे पहला है guys 730 का और last target जो हम आते हैं वो 702 का है so उस तरीके से ही आपको trade लीना है और उसी तरीके से आप excess bank में short करके चल सकते हैं last talk आता है guys doctor ready doctor ready पर आप देख सकते हैं rising channel बना वाए rising channel के अंदर ये particularly trade कर रहा higher highs higher lows बन रहे हैं एक तरीके से हम देख पा रहे हैं so जो low है जो guys अगर हम lower channel की बात करें जो एक support का काम कर रही है exact उसी support पे channel की trend line पे हम देखते हैं कि 50 day का exponential moving average भी support ले रहा है और वहाँ पर ये particular stock उसके उपर ही closing दे रहा है doctor ready's so ये हमारे लिए एक buy counter बनता है मैं expect करता हूँ कि doctor ready's शायद एक bullish movement दे और यहां से हमें एक upside की over जा सकते है so guys एक ये buy counter है ये थोड़ा सा positional है अगर मैं आपको बता हूँ तो swing trading है ये risky traders के लिए है so सला यही देजी आएगी कि guys ये आप option के थूँ इसमें trade करके चल सकते है और अगर आप January का option उठाएंगे तो भी आपके लिए beneficial होगा stop loss target देखकर आप guys थोड़ा बहुत गवराईए गमत जैसे कि आप देख सकते हैं कि stop loss 100 रुपे नीचे है और target 200 रुपे का है so यानि कि 1 is to 2 का ही ratio है तो ये आपको मैं stop loss बता दू तो मैंने exact previous low से रखा गा जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ ये जो previous low है ये मेरा stop loss है और इसी की basis में मैंने अपना stop loss maintain करा वाँ जो मेरे targets है वो higher side के है जो कि ये level है so ये 5 stocks मैं आपके लिए लेकर आया हूँ ये 5 stocks में आप trade कर सकते हैं swing trade कर सकते हैं ये आपको definitely फाइदा देगा और जैसा कि आपको पता होगा ये मैं daily आपके लिए calls लेकर आने वाला हूँ so अगर आपको मेरी video पसंद आई हो तो इस video को like करिए subscribe करिए मेरे channel को subscribe करना गाइस बिल्कुल मत बूलेगा इससे जो भी मेरी videos होंगी वो सबसे पहले youtube पे आपको दिख जाएंगी bell icon दवाएंगे तभी और guys इस video को फिला दीजे शियर करिए जगर आप शियर करेंगे guys जो आपके दोस्त आपके relatives आपके friends हैं वो लोग भी trade ले पाएंगे और वो भी कुछ earning कर पाएंगे तो इस video को फिलाई हो comment section में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये video कैसे लगी है और जो मैंने पिछले दो दिन से videos बना रहा हूँ गाई उस पे अब मैं अपने comment section पर जाने वाला हूँ जो आपको particular stock के उपर जो आपको अच्छागा सा फायदा दे सकती है जिसमें आपको doubt हो रहा है so comment section में हमने stocks लिखना महत बूलिएगा जिसमें सबसे ज़्यादा like होंगे या सबसे ज़्यादा stock recommend होंगे तो मैं उसी के उपर वीडियो बनाऊगा इसी के साथ मैं मिलता हूँ आप से कल अगली वीडियो के साथ मैं शिवांच बसीन साइनिंग ओफ